आइन Pakistan उन्नीस सौ छिहत्तर तरामीम पहली तरमीम सन उन्नीस सौ छिहत्तर आइन Pakistan उन्नीस सौ छिहत्तर की पहली तरमीम में Pakistan के हदूद अरबे का दोबारा तयन किया गया। दूसरी तरमीम सन उन्नीस सौ छिहत्तर कादियानियों को गैर मुस्लिम अक़लियत करार दिया गया। तीसरी तरमीम सन उन्नीस सौ सत्तर इस तरमीम में प्रिवेंटिव डिटेंशन की मुद्दत को बढ़ाया गया। प्रिवेंटिव डिटेक्शन का मतलब है किसी ऐसे शख्स को नामालूम मकाम पर रखना जो रियासत Pakistan के खिलाफ सरगर्मियों में मुलव्वस हो। चौथी तरमीम सन उन्नीस सौ पचहत्तर अक़लियतों को पार्लियामेंट में इजाफी सीटें दी गईं। पांचवें तरमीम सन उन्नीस सौ छिहत्तर हाई कोर्ट का अख्तियार समाअत वसी किया गया। छठी तरमीम सन उन्नीस सौ छिहत्तर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जज की रिटायरमेंट की मुद्दत बलतरतीब बासठ और पैंसठ साल की गई। सातवें तरमीम सन उन्नीस सौ सत्तर वज़ीर आज़म को यह पावर दी गई कि वो किसी भी वक्त Pakistan की अवाम से एतमाद का वोट हासिल कर सकता है। आठवें तरमीम सन उन्नीस सौ पचासी पार्लिमानी निज़ाम से सीमी सदारती निज़ाम मुतारफ़ करवाया गया और सदर को इजाफी पावर्स दी गईं। नवीं तरमीम सन उन्नीस सौ पचासी शरिया ला को लॉ ऑफ the land का दर्जा दिया गया। दसवीं तरमीम सन उन्नीस सौ सतासी पार्लियामेंट के इजलास का दौरानिया मुकर्रर किया गया कि दो इजलास का दरमियानी वक्फा एक सौ तीस दिन से नहीं बढ़ेगा। ग्यारहवें तरमीम सन उन्नीस सौ उनतीस दोनों असम्बलियों में सीटों की रिवीजन की गई। बारहवें तरमीम सन उन्नीस सौ इक्यानवे संगीन जराइम के तेज़ तरीन ट्रायल के लिए खुसूसी अदालतें अरसा तीन साल के लिए कायम की गईं। तेरहवें तरमीम सन उन्नीस सौ सत्तानवे सदर की नेशनल असम्बली तहलील करने और वज़ीर आज़म हटाने की पावर्स को ख़त्म किया गया। चौदहवें तरमीम सन उन्नीस सौ सत्तानवे मम्बरान पार्लियामेंट में डिफेक्ट पाए जाने की सूरत में उनको अहदों से हटाने का कानून वज़ह किया गया। पंद्रहवें तरमीम सन उन्नीस सौ अठाठ शरिया ला को लागू करने के बिल को पास न किया गया। सोलहवें तरमीम सन उन्नीस सौ निन्यानवे कोटा सिस्टम की मुद्दत बीस से बढ़ाकर चालीस साल की गई। सत्रहवें तरमीम सन दो हज़ार तीन सदर की पावर्स में इजाफा किया गया। अठारहवें तरमीम सन दो हज़ार दस इस तरमीम में एन डब्ल्यू एफ पी का नाम तब्दील किया गया और आर्टिकल छः मुतारफ़ करवाया गया और उसके अलावा सदर की नेशनल असम्बली तहलील करने की पावर को ख़त्म किया गया। उन्नीसवें तरमीम सन दो हज़ार दस इस्लामाबाद हाई कोर्ट कायम की गई और सुप्रीम कोर्ट के जज की तैनाती के हवाले से कानून वज़ह किया गया। बीसवें तरमीम सन 2012 साफ शफाफ इंतखाबात के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर को इलेक्शन कमीशन of Pakistan में तब्दील किया गया। इक्कीसवें तरमीम सन 2015 सानहा ए पी एस के बाद मिलिट्री कोर्ट्स मुतारफ़ करवाए गए। बाईसवें तरमीम सन 2016 chief election commission of Pakistan की अहलियत का दायरा कार तब्दील किया गया कि ब्यूरोक्रेट्स और टेक्नोक्रेट्स भी member election commission of Pakistan बन सकेंगे।
तेईसवीं तरमीम 2017 साल 2015 में कौमी असम्बली ने इक्कीसवीं तरमीम में दो साल के लिए मिलिट्री कोर्ट्स कायम की। ये दो साल का दौरानिया 6 जनवरी 2017 को ख़त्म हो गया। इस तेईसवीं तरमीम में मिलिट्री कोर्ट्स के दौरानिए को मजीद दो साल के लिए 6 जनवरी 2019 तक बढ़ाया गया। चौबीसवीं तरमीम सन 2017 मरदम शुमारी के नताइज की बुनियाद पर हल्का बंदियों को दोबारा।